इस्कूल के पास शराब का ठेका खुलने को लेकर स्कूल संचालक ने जताया विरोध लॉक्डाउन 3.0 की शुरुआत संबार से हुई वही इस लॉक्डाउन में सरकार ने कर्फी शेत्रों को छोड़ सभी जगह पर शराब के ठेके खुलने की अनुमती दी है वही आज अजम स्कूल संचालक ने कहा कि इसको लेकर उन्होंने पहले भी विरोध जताया था और इसकी शिकायत दी थी जिसके बाद इसको बंद कर दिया गया लेकिन आज फिर यह ठेका खुल गया वही उन्होंने इसकी सूचना पुलिस को भी दी और फिर उत्तर उपादिक्षक प्रेंग का रगुवंची और क्रिशन गंस्थाना अधिकारी दिनेश कुमावत मौके पर पहुंच और मामले को शांत करवाया और इसकी शिकायत देने सब्सक्राइब के पास वाला इलाका है और यहां मेरे स्कूल की एक ही दिवार में इन्हों ने देशी ठेका खुल दिया जो की हमने इनका उब्जेक्शन उटा है तो मेडम आई उन्होंने का आप कलेक्टर को एप्लिकेशन दे और यह हमको तो आपकारी विवाग ने जारी सब्सक्राइब करेंगे अभी मैं जाओंगा इसकूल के लेटर पे उनको शिकाइद देखके हूंगा अभी तो इस्तिती कुछ नहीं है कि नहीं थोड़ा बहुत माल आया है दुकान साफ कर रहे हैं बस यहां तक ही है पुलिस में पुलिस वालों ने मना कर दिया कि हमारे थाड़े में रिपोर्ट मत करें आप एच्पी साब के और कलेक्टरे पास रही है वह हमको ओड़र देंगे जब हम करेंगे काल दिकरम सिंग राटवर्ड शीरे सक्षिन संस्तान का सचीरू